नमस्ते ज्यादतर इंवेस्टर सेल कर देते हैं और गलत इंवेस्ट्मन का निनाई ले लेते हैं। इस वीडियो में हम पांच इंवेस्ट्मन करने की रन नीतियों के बारे में चर्चा करेंगे जिनगे मादियम से अब उस्तर बाजार में सौधा कर सकते हैं। पहला है जुन्ड में जादतर इंवेस्टर अपने स्टॉक को एक दूसरे को देख कर बेचते हैं इससे क्या होता है बाजार में पैनिक उत्पन हो जाता है जिससे स्टॉक की कीमतें बहुत जादा भढ़ जाती हैं इस व्यवार को अक्सर जुंड ये शुतुन मुर्ग के व्यवार के रूप में ज पालन करना चाहिए यानि कि अपनी ट्रेडिंग की जो रणनीती है उनका ही पालन करें भीड का अनुसर रण करने के बजाए आपको यह याद रखना चाहिए कि अस्थिर बाजार लॉंग टर्म इंवेस्मेंट के लिए स्टॉक खरीदने के कई अफसर प्रदान करता है नि अब भी कमपनियों के शेरों को खरीदना है तो सबसे पहले उसकी कॉलिटी पर विशेश ध्यान देना चाहिए गुडवत्ता वाली कमपनियों से हमारा मतलब है कि जिन कमपनियों की वैल्यू ज्यादा अच्छी है अस्थिर बाजार में इस प्रकार की कमपनियों में निव पर रिसर्च करना और स्थिर बजार अंडर वाल्यूट स्टॉक खरीदने का एक शांदार मौका देता है। यह वह समय है जहां आप अंडर वाल्यूट शेरों के लिए रिसर्च शुरू कर सकते हैं और उनमें निवेश भी कर सकते हैं। ऐसे शेर जनकी कीमते उनके आंतरिक मौल्य से कम है उनको अंडर वाल्यूट स्टॉक कहा जा सकता है। आप अंडर वाल्यूट शेर की पहचान इन चीजों से कर सकते हैं। पी-ई अनुपात, वैल्यू अनुपात और भी बहुत हैं। मौल रूप से निवेशक को उन शेरों को चुनना चाहिए जो मौलिक रूप से मजबूत हैं और जिनकी कमाई हर साल बढ़ती रहती है। अगली स्ट्राटजी है लाब वाले शेरों को कैसे चुने। हमीशा उन शेरों में निवेश करना बहतर होता है जो उच्च कोटी का लाब उत्पन करने की शमता रखते हैं। इस तरह भले ही आपकी कीमते गिरती हैं लेकिन आप उन शेरों से लाबांच प्राप्त करके कमा सकते हैं जो लगातार लाब उत्पन करते हैं। तो उन शेरों में निवेश करना चाहिए जो ज्यादा लाब देने की शमता रखते हैं। एक पॉर्फेक्ट पॉर्टफोलियो का निर्मान करना बहुत ज़रूरी है। एक अच्छा विविद पॉर्टफोलियो बनाने के लिए विबिन शेतरों के शेरों में निवेश करना चाहिए। एक विविद पॉर्टफोलियो निर्मान के अलावा उस पॉर्टफोलियो को पॉफेक्ट बनाए रखना भी बहुत ज़रूरी है। निवेशकों को बाजार की अस्थिरता से घबराना नहीं चाहिए, लेकिन इस समय अच्चे शेरों की तरफ ध्यान रखना चाहिए, जो शेर निवेशकों को लाप्रदान कर सकें। जब बाजार अस्थिर होता है, तो इस समय लॉंग टर्म इनवेस्मेंट करना सबसे सही समय ह विडियो देखने के लिए धन्यवाद.